Hello friends, welcome to my YouTube channel mission GK study. Friends, आज के इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ NCL Booster Test, जो कि पार्ट नंबर थ्री है। अगर आपने हमारा फर्स्ट और सेकंड पार्ट नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, आप चाहें तो आई बटन पे भी क्लिक करके पिछला वीडियो देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं कि पिछला वीडियो जो था उसमें टॉप फाइव आप लोगों की जो रैंकिंग रही है, तो उसमें फर्स्ट रैंक पे जो रहे हैं तो फर्स्ट रैंक पे है दीपक चौधरी, सेकंड नंबर पे है ब्रजराज सिंह तोमर और थर्ड नंबर पे सुजीत कुमार, फोर्थ नंबर पे श्रीकांत यादव और फिफ्थ नंबर पे है दीपक सिंह। तो फ्रेंड्स, आप लोगों ने काफ़ी अच्छा प्रयास किया, उम्मीद है इसमें भी आप लोग काफ़ी अच्छा प्रयास करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एनआरसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? एनआरसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य असम है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C. Okay friends, next question है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है? भारत में राष्ट्रीय आय की गणना केंद्रीय सांख्यिकी संगठन करता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रथम जनगणना किसके समय में की गई? भारत में प्रथम जनगणना लॉर्ड मेयो के समय में की गई थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय पुष्प का वानस्पतिक नाम है क्या है फ्रेंड्स? भारत के राष्ट्रीय पुष्प का वानस्पतिक नाम है मैंजीफेरा इंडिका। ओके, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, भारत में अब तक कितनी बार आपातकाल लागू किया गया है? भारत में अब तक तीन बार आपातकाल लागू किया गया है फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, एशियाई शेरों के लिए विख्यात गिर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? किस राज्य में है फ्रेंड्स? तो ये है गुजरात राज्य में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B Gujarat. Next question है, काफ़ी में उत्पादित, काफ़ी में उपस्थित प्रमुख एल्केलाइड है कौन सा है फ्रेंड्स? कैफीन है, तो इसका राइट आंसर कैफीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहले किस राज्य में कोरोना वायरस के कारण पूर्ण कर्फ्यू लगाया गया था?
सबसे पहले पंजाब राज्य में कोरोना वायरस के कारण पूर्ण कर्फ्यू लगाया गया था फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रथम मिस इंडिया कौन थी? कौन थी फ्रेंड्स? भारत की प्रथम मिस इंडिया प्रमीला थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर की मृत्यु कहाँ हुई थी? कहाँ हुई थी फ्रेंड्स? सिकंदर की मृत्यु बेबीलोन में हुई थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बेबीलोन। जो भी फ्रेंड्स हमारे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है जल्दी से लाइक कर दे, और जो भी फ्रेंड्स हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे नई वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले प्राप्त हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सौरमंडल में कौन सा ग्रह लगभग पृथ्वी जितना बड़ा है? कौन सा है फ्रेंड्स? तो ये है शुक्र, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली अपंग महिला कौन है? माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली अपंग महिला कौन है फ्रेंड्स? तो ये अरुणिमा सिन्हा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंपीय तरंगों को किस यंत्र से मापा जाता है? किस यंत्र से मापा जाता है फ्रेंड्स? सिस्मोग्राफ से मापा जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापियों के मान एक समान होंगे? किस तापमान पर होंगे फ्रेंड्स? तो ये माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड पे होंगे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लावणी किस राज्य का लोक नृत्य है? लावणी किस राज्य का लोक नृत्य है? तो ये है महाराष्ट्र राज्य का लोक नृत्य, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डक किस खेल से संबंधित है? किस खेल से संबंधित है फ्रेंड्स? तो ये क्रिकेट खेल से संबंधित है डक, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, भारत का सर्वोच्च शौर्य सम्मान पुरस्कार है कौन सा है फ्रेंड्स? तो भारत का सर्वोच्च शौर्य सम्मान पुरस्कार परमवीर चक्र है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, फलों को पकाने में किस रसायन का प्रयोग होता है? फलों को पकाने में किस रसायन का प्रयोग होता है? एथिलीन का प्रयोग होता है फ्रेंड्स। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एथिलीन। अगला क्वेश्चन है, तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या था? तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या था? रामचंद्र पांडुरंग था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, Ramchandra Pandurang. Okay friends, जो भी फ्रेंड्स अभी तक हमारा मॉडल पेपर नहीं देखा, आप चाहें तो आई बटन पर भी क्लिक करके देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्नबिल त्योहार कहाँ मनाया जाता है? हार्नबिल त्योहार कहाँ मनाया जाता है फ्रेंड्स? तो ये नागालैंड में मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नागालैंड। अगला प्रश्न है, बनिहाल दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? बनिहाल दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है जम्मू कश्मीर में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, समता स्थल किसका समाधि स्थल है? समता स्थल किसका समाधि स्थल है? तो ये जगजीवन राम का समाधि स्थल है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान का भाग तीन में किससे संबंधित है? भारत के संविधान का भाग तीन किससे संबंधित है? तो ये मौलिक अधिकारों से संबंधित है फ्रेंड्स। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पहाड़ों की नगरी किसे कहा जाता है? पहाड़ों की नगरी किसे कहा जाता है फ्रेंड्स? डूंगरपुर को कहा जाता है पहाड़ों की नगरी। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, डूंगरपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या किस नदी के किनारे स्थित है? अयोध्या किस नदी के किनारे स्थित है? सरजू नदी के किनारे स्थित है फ्रेंड्स। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम सर्वप्रथम कब गाया गया था? कब गाया गया था फ्रेंड्स? तो ये गाया गया था अठारह सौ छियानवे ईस्वी में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध का गुरु कौन था? गौतम बुद्ध का गुरु कौन था फ्रेंड्स? तो गौतम बुद्ध के गुरु आलार कलाम थे। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किसने कहा था मेरी पीठ पर किया जाने वाला प्रहार ब्रिटिश साम्राज्य के ताबूत में एक कील सिद्ध होगी? तो ये किसने कहा था फ्रेंड्स? ये कहा था लाला लाजपत राय ने। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यकालीन भारत में निम्नलिखित में से किसने पहली बार युद्ध में तोपों का इस्तेमाल किया था? किसने किया था फ्रेंड्स? तो ये किया था बाबर ने। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, बाबर। तो फ्रेंड्स, आप लोगों ने कितना स्कोर किया है हमें कमेंट करके अवश्य बताएं, और वीडियो पसंद आए हो तो इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर अवश्य करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।